Hi guys, welcome to current affairs funda. मैं हूं अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम तीन नवंबर के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs MCQs करेंगे। फ्रेंड्स, Static GK पार्ट थ्री भी अपलोड कर दिया गया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Recently Union Minister Doctor Jitendra Singh inaugurated Mansar Lake development plan in which state or UT? The correct answer is option D. तो हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में मानसर झील विकास योजना का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने जम्मू एंड कश्मीर में रिवर देविका के रिजुवेनेशन प्लान की समीक्षा की है और इसी के साथ ही मानसर झील के रिनोवेशन प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। और फ्रेंड्स, डॉक्टर जितेंद्र सिंह के पास कई सारे कार्यभार हैं केंद्र सरकार में। ये Minister of State for Ministry of Development of North Eastern Region के साथ साथ Minister of State for PMO, Personnel, Public Grievances, Pensions, Department of Atomic Energy and Department of Space, इन सभी का कार्यभार देखते हैं। अगर जम्मू एंड कश्मीर से जुड़े पिछले कुछ महीनों के Current Affairs की बात करें तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नॉर्थ इंडिया का पहला बायोटेक इंडस्ट्रियल पार्क प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया था कठुआ में, जो कि जम्मू में है। साथ ही Jammu and Kashmir first UT है हमारे देश की जहां पर पीएफएमएस इसको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ऑपरेशनलाइज किया गया है। पीएफएमएस का मतलब है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। ये हमने फर्स्ट एंड सेकंड नवंबर के Current Affairs में कवर किया है। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यहाँ पर जो जम्मू एंड कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स हैं इनके लिए स्पैरो सिस्टम भी लॉन्च किया था। स्पैरो का मतलब है smart performance appraisal report recording online window. और फ्रेंड्स, यहाँ से आप जम्मू एंड कश्मीर के बारे में देख सकते हैं कि इसकी कैपिटल है जम्मू, जो कि विंटर कैपिटल है, और समर कैपिटल है श्रीनगर। और साथ में फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि इंग्लिश और उर्दू के अलावा अब केंद्र सरकार ने जम्मू एंड कश्मीर की तीन और ऑफिशियल लैंग्वेजेस बना दी हैं, कश्मीरी, डोगरी और हिंदी। आगे बढ़ते हैं। As part of Mission Sagar two, which Indian naval ship delivered food aid to Sudan, South Sudan, Djibouti and Eritrea? The correct answer is option D. तो मिशन सागर सेकंड के तहत आईएनएस ऐरावत, जो ये नौसैनिक जहाज है, इसने सूडान, दक्षिण सूडान, जिबूती और एट्रिया को खाद्य सहायता पहुंचाई है। और फ्रेंड्स, इससे पहले भारत मिशन सागर फर्स्ट भी ऑपरेट कर चुका है, जिसके तहत मालदीव्स, मॉरिशस, सिसेल्स, मेडागास्कर, कोमोरोस यहाँ पर फूड एड और मेडिसिन भिजवाई गई थी। और ये सभी प्रोग्राम चल रहे हैं भारत का जो विजन है सागर, जिसे कि 2015 में अनवेल किया गया था। सागर का मतलब है security and growth for all in the region.
Which bank signed a loan agreement amounting to up to 1 million US dollar with the Japan Bank for International Cooperation? The correct answer is option C. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए जापान बैंक के साथ एक बिलियन अमेरिकी डॉलर तक के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो यानी कि चौहत्तर सौ तीन करोड़ रुपए टोटल लोन अमाउंट है जिसके लिए साइन किया गया है। और एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके चेयरमैन है Dinesh Kumar Khara. Actor Sean Connery who recently passed away was best known for which character? The correct answer is option C. तो अभिनेता शॉन कॉनरी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये जेम्स बॉन्ड कैरेक्टर के लिए जाने जाते थे। और फ्रेंड्स 1988 में इन्हें ऑस्कर भी मिला था और मूवी का नाम था the Untouchables. Which body approved acquisition of general insurance business of Bharti AXA by ICICI Lombard? The correct answer is option B. तो ICICI Lombard द्वारा भारती एक्सा के जनरल इंश्योरेंस बिजनेस के अधिग्रहण को कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग इसने अप्रूव किया है। और फ्रेंड्स जो ये सीसीआई है इसके चेयरमैन है अशोक कुमार गुप्ता। अच्छा, जो ये एक्विजिशन हुआ है ये कंपटीशन एक्ट 2002 के सेक्शन 31 सब सेक्शन 1 इसके अंतर्गत किया गया है। और फ्रेंड्स जो ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है इसके उद्देश्य मार्केट में कंपटीशन बनाए रखे, बनाए रहे इसको सुनिश्चित करना है, साथ ही कंज्यूमर्स के हितों की रक्षा करना है और मार्केट की जो स्वतंत्रता है वो बनी रहे। तो इन सभी, ये सभी उद्देश्य कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के हैं। Which edition of the Malabar Naval Exercise commenced off Visakhapatnam in Bay of Bengal? The correct answer is option D. तो विशाखापट्टनम बंगाल की खाड़ी से मालाबार नौसेना अभ्यास का 24वां संस्करण शुरू हुआ है और इसमें जो पार्टिसिपेटिंग नेशंस हैं वो हैं India, US, Japan and Australia. तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ बयानवे में मालाबार जो ये सीरीज़ है मैरीटाइम एक्सरसाइज, ये सबसे पहले भारत और यूएस नेवी के बीच हुई। फिर 2015 में इसे जापान ने भी ज्वाइन किया और अब 2020 में ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हो गया है। Indian Oil Corporation and which among the following institutions signed an MOU for hydrogen generation technology?
The correct answer is option D. तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और Indian Institute of Science Bengaluru ने हाइड्रोजन जनरेशन टेक्नोलॉजी के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और फ्रेंड्स, अगर हम आईआईएससी बेंगलुरु से जुड़े हुए Current Affairs की बात करें तो इसने स्किन स्किन कैंसर को ट्रीट करने के लिए एक नॉन इन्वेजिव बैंडेज, ठीक है, इसको भी डेवलप किया है। साथ ही इसरो और आईआईएससी बेंगलोर ने, इन दोनों ने लूनर सरफेस पर यानी चंद्रमा की सतह पर एक स्पेस ब्रिक बनाने के लिए सस्टेनेबल प्रोसेस भी डेवलप किया है। तो ये सभी पिछले महीने के Current Affairs हैं, पिछले महीनों के Current Affairs हैं। यहाँ पर ये केवल आपको रिवीजन के लिए मैं बता रहा हूँ, इनको आप अगर डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं, आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे। Which company has planned to make its product packaging 100% plastic free by 2025? The correct answer is option A. तो गूगल ने 2025 तक अपने उत्पाद पैकेजिंग को 100% प्लास्टिक मुक्त बनाने की योजना बनाई है। और फ्रेंड्स, इससे पहले अमेजॉन अपनी सभी पैकेजिंग में सिंगल यूज़ प्लास्टिक को एलिमिनेट कर चुका है, यानी हटा चुका है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक का मतलब इस तरह की पैकेजिंग या इस तरह की जो प्लास्टिक होती है जिस जो कि केवल एक ही बार यूज़ हो सकती है। आपने कई बार देखा होगा कि आप अगर अमेज़ोन से कुछ मंगाते हैं तो अगर आपने कोई क्लॉथ मंगाया है, उससे क्लॉथ्स मंगाए हैं, तो उसमें जो पैकेजिंग होती है वो इस तरह की प्लास्टिक होती है या पन्नी होती है जिसे आप दोबारा यूज़ भी कर सकते हैं। तो वो सिंगल यूज़ नहीं होती है, उसको आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। On the lines of IPL cricket, a unique plastic premier league tournament was played in which city? The correct answer is option B. तो आईपीएल क्रिकेट की तर्ज पर मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में एक प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट खेला गया है। Grant Robertson has been named as the deputy prime minister of which country? The correct answer is option D. तो ग्रांट रॉबर्टसन को न्यूजीलैंड के उप प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है। और फ्रेंड्स, न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है New Zealand dollar. Which state was adjudged the best governed state in the large states category according to the Public Affairs Index 2020? The correct answer is option A. तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 के अनुसार केरल राज्य को, जो बड़े राज्यों की श्रेणी है, इसमें सर्वश्रेष्ठ शासित राज्य घोषित किया गया है। और इसके बाद आते हैं तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश और फिर कर्नाटका। और जो इस लिस्ट में सबसे लास्ट में है या वर्स्ट स्टेट है वो है उत्तर प्रदेश। और अगर स्मॉलर स्टेट्स कैटेगरी की बात करें तो उसमें सबसे पहले नंबर पर है गोवा, फिर मेघालय, फिर हिमाचल प्रदेश और लास्ट नंबर पर है मणिपुर। अगर यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो नंबर वन पर है चंडीगढ़, फिर पुडुचेरी और फिर लक्षद्वीप और लास्ट में है दादर एंड नागर हवेली।
फ्रेंड्स, जो ये पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स रिपोर्ट है ये पब्लिक अफेयर्स सेंटर द्वारा रिलीज़ किया जाता है। ये बेंगलुरु बेस्ड एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और इसके हेड हैं पूर्व इसरो प्रमुख के कस्तूरी रंगन। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तीन क्राइटेरिया इसमें आधार बनाए जाते हैं, equity, growth and sustainability. Recently orange line metro train was started in which country? The correct answer is option B. तो हाल ही में orange line metro train Pakistan में शुरू की गई है और ये जो है ये पहला ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट है अंडर सीपैक। सीपैक यानी China Pakistan economic corridor. IIT Kanpur and the Archaeological Survey of India have signed an agreement with which country for restoration of monuments? The correct answer is option A. तो IIT कानपुर और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने स्मारकों की बहाली कह लीजिए या फिर मरम्मत के लिए इटली के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो यहाँ पर इटली के दो इंस्टीट्यूट्स हैं, उनके साथ यहाँ पर ये एमओयू साइन किया गया है। इटली की कैपिटल है रोम और करेंसी है euro. Which state government has decided to establish anti-human trafficking police stations in each and every district? Correct answer is option C. तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं और कैपिटल है Lucknow. Recently typhoon Goni wreaked havoc in which country? The correct answer is option D. तो हाल ही में जो ये टाइफून गोनी है ये फिलीपींस में आया है और काफ़ी जान और माल की हानि इसने पहुंचाई है। तो फ्रेंड्स, फिलीपींस की कैपिटल है मनीला और करेंसी है फिलिपाइन पेसो और प्रेसिडेंट है यहाँ के रोड्रिगो डुटर्टे। और फ्रेंड्स, फिलीपींस में इसको कहा गया है super typhoon Rolly. Rosa Elsa Rodriguez has been appointed the first female security minister to tackle drug cartels. तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन की लैंग्वेज में थोड़ा ऐड कर लेना आप। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि किस कंट्री की ये बनाई गई है सुरक्षा मंत्री, तो आंसर होगा ऑप्शन बी। तो जो ये रोज़ा इल्जा रोड्रिगेज हैं, तो ड्रग कार्टेल से निपटने के लिए ब्राज़ील की, फ्रेंड्स यहाँ पर ये ब्राज़ील नहीं है, ये मैक्सिको है, तो ये जो साइन है ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है। तो मैक्सिको की पहली महिला सुरक्षा मंत्री इनको बनाया गया है। फ्रेंड्स, जो यहाँ पर ड्रग कार्टेल लिखा है इसका मतलब होता है, देखिए कई तरह के ऐसे ग्रुप्स होते हैं ना जो ड्रग्स वगैरह में डील करते हैं या फिर नशीली दवाइयाँ सप्लाई करते हैं, तो इन सभी इसी तरह के ग्रुप से निपटने के लिए इनको पहली महिला सुरक्षा मंत्री बनाया गया है और इनका नाम है रोजा इल्सा रोड्रिगेज। मैक्सिको की कैपिटल है मैक्सिको सिटी और करेंसी है पैसो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स। तो केंद्र सरकार ने वायु गुणवत्ता उपायों में सुधार के लिए पंद्रह राज्यों को पहली किस्त के रूप में बाईस सौ करोड़ रुपए आवंटित किए। तमिलनाडु के कृषि मंत्री आर दोरिकन्नू का निधन हो गया है, वे कोरोना पॉजिटिव थे। भारतीय शास्त्रीय संगीत के महान गायक पंडित दिनकर पणशीकर का निधन हो गया है। IIT रुड़की के शोधकर्ताओं ने पर्यावरण डिटर्जेंट प्रदूषक का पता लगाने के लिए दुनिया का पहला विशिष्ट जीवाणु बायोसेंसर विकसित किया है। अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस हर साल उनतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the capital city of Finland? Helsinki. Reuven Rivlin is the president of which country? Israel. Hemis National Park is situated in which state or UT? Ladakh. Who is the current governor of Kerala? Arif Mohammad Khan. Gugamal National Park is located in which state? Maharashtra. अब देखते हैं आज के assignment questions. Harare is the capital city of which country? Jacinda Ardern is the prime minister of which country? Bhadra Wildlife Sanctuary and Tiger Reserve is located in which state? Who is the current governor of Punjab? Good people to bank with is the tagline of which bank? तो फ्रेंड्स इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में जरूर प्रोवाइड कराएं और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.